So hey guys, welcome back to the new video So, आज का वीडियो अपना होने वाला है Royal Infilt Meteor 350 के बारे में Top end variant यानि कि Supernova आज अपने लोग कवर करने वाले है जिसकी आप लोगी तरफ से काफ़ जादा डीमांड आ रही थी ये है अपना Supernova Windscreen प्लस Chrome का यूज़ यहाँ आप लोगों को काफ़ी सारा मिल जाता है Total तीन वीरियंट पे बाइक अवेलेबल रहने वाली है Base हो जाता है Fireball Then अपना Stellar आज जाता है And Top फितले इनमना हो जाता है Supernova जो कि आज अपने पास अवेलेबल हो चुका है Red and Black यानि कि Dual Tone Color Option यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा जो की combination काफ़ी अच्छा बन जाता है Engine का setup complete blackout है Chrome जो है काफ़ी neat इसका setup आप लोगों को feel होने वाला है Start करते है अपना वीडियो भाइक की pricing की साथ So price range variant के according और colors के according यहाँ पर आप लोगों को change रहने वाली है प्राइस पॉइंट स्टार्ट होने वाला है 2.464 बीएस वीरियन 246,000 और एंड होने वाला है Supernova से वो रहने वाला है अपना 2.64 244,000 ओन रोड जैपूर विदाउट नेविगेटर यानि कि जो ट्रिपर मीटर गूगल का यहाँ पे लगता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ उस वाली हमालियन में वो चीज इंस्टॉल्ड है पांच सार रुपे का वो है अगर आप लोगों को लेना है तो 270 हो जाता है नहीं लेना तो 2.64 लगबग आराउंड आप लोगों को बाइक कोस्ट करने वाली है स्टार्ट करते हैं अब क्या कुछ आप लोगों को पाइक में मिल जाता है फ्रेंड पे देखते हैं तो विड़ स्क्रीन यहाँ आप लोगों को कंपनी से एस स्टेंडर्ड रने वाली है यह पार्ट ओफ एससरीज नहीं है अगर नीचे के दो विरियंट लेते हो वहाँ पर आप लोग इसको एक्स्ट्रा पे करके इंस्ट्रॉल करवा सकते हो सारा सेटप यहाँ पाप लोगों को एक्स्ट्रा पे करने पे अवेलेबल रहता है रोल इन्फिल की ब्रेंडिंग आजाती है एलिडी डीयरल अप लोग देख सकते हो कम्प्लीट ओवरोल लाइटिंग सेटप आपको मिलेगा हैलोजन बी ही इन्डिकेटर हाउसिंग भी यहाँ पर लोगों को मिलेगी क्रोम में और क्रोम देख सकते हो काफी जादा neat यहाँ पर लोगों पर पर क्रोम का काम देखने को मिलेगा Telescopic Suspension Setup है Thickness काफी जादा यहाँ पर लोगों को अच्छे मिल जाती है 41 mm का Suspension का पर लोगों यहाँ पर setup मिल जाता है Telescopic number plate का clamp अपना यहाँ आ जाता है यह अपना रिफ्लेक्टर जो की में डिटरी वाला पार्ट है वाइब डी की ब्रेकिंग है फ्रेंड भी एंड रियर भी फ्रेंड डिस्क अपना रहने वाला है 300 mm का डियून चलने ले एबियस के साथ C8 का यह टायर है ग्रेडिंग रहने वाली है 190-19 19 इंच का टूबलेस टायर आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला है वित अलोई तो अलोई का सेटप डायमंड कट वाला यहाँ पर मिल जाता है वित मैट ब्लेक्ट सो यह रहा अपना टायर का पैटन और अलोई का शेप और पैटन आप लोग देख सकते हो डायमंड कट वाला पूरा सेटप यह मिल जाता है रिफलेक्टर यहाँ पर भी है इस कलर अप्शन के साथ ग्लॉसी ब्लेक कलर टोन में ही अपका फ्रेंट मटगार्ड है फाइबर में और साइज आप लोग देख सकते हो मटगार्ड एक्स्टेंडर भी है यहाँ पर मिल जावाला है इस टाइप से कुछ राइडर्स पी ओ वी यहाँ पर बन जाता है टैंक कैपिसिटी काफ जाद अच्छी मिल जाती है फिफ्टीन लिटर टोटल पंतरा लिटर का फ्योल टैंक कैपिसिटी है यह अपना फ्योल कैप यह भी क्रोम में ही है इस टाइप से रॉयल इंफिल्ड का यहाँ पर एंबलन अप्लोग को मिल जाता है स्विचिस देख लेते हैं तो यह थ्री इनवन रॉयल इंफिल्ड सिंस 1901 प्लस पास यह जाता है इंडिकेटर इस टाइप से सिंगल बजर में काफी लाउड होने राइट साइट पे केल सुच प्लस स्टार्टर इनवन एक सुच यहाँ भी है क्लच का फील देख लेते हैं तो काफी जादा स्मूथ क्लच का फील यहाँ पे है बार एंड भी अपना क्रोम में ही है उसी के साथ साथ रियर व्यू मिरर भी आपको क्रोम में ही मिलेगा जो कि क्रोम का काम ना भाई मतलब एक काफी अच्छी कॉंटिटी में प्लगों को क्रोम मिल जाता है और प्लस क्वालिटी भी काफी अच्छी है है हैंडल वार भी क्रोम में ही यहाँ पर प्लगों को मिलने वाला है इस साथ से कुछ अपना की का सेट अप रहने वाला है वीव की यहाँ पर मिल जाती है Royal Infield का जैल वाला logo मिल जाता है combination में M.I.D. setup है analog plus digital, digital window यहाँ पर मिल जाती है 160 तक speedometer में marking रहने वाली है नीचे सारी warning light से जाती है Royal Infield की branding है eye button मिल जाता है जिससे की changes यहाँ पर होने वाले हैं यह जाता है अपना autometer trip A, trip B and trip F यही सारी information यहाँ आप लोगों को मिल जाती है उससे के साथ है gear indicator भी है, clock भी है यह जो blink हो रहा है यह है अपका fuel gauge so, यह अपना riders POV seat की बात करते हैं तो split में seat है प्लस यहाँ पर लोगों को थोड़ो सा brownish texture देखने को मिलेगा यानि की कपड़े का जो color है fabric का जो एक paint scheme है यहाँ लोगों को brownish down में देखने को मिलता है backrest भी यहाँ पर लोगों को standard ही रहने वाला है यह भी part of accessories नहीं है royal infield की branding के साथ यह चीज़ आप लोगों को मिल आती है और अगर lower variance ले रहे हो काफे सारी bikes में न front disc भी 270 mm की नहीं होती वही bybrick का ब्रीक के लिए पर आ जाता है dual hydrolex spring माला setup यहाँ पर अपने को suspension का मिल जाता है adjustment के साथ so multiple way adjustments को प्रोप कर सकते हो यहाँ पर भी chrome का use है rear mudguard है अपना रहने वाला है metal में क्योंकि काफी अच्छी चीज़े मुझे लगता था यह fiber में होगा जैसा की hunter में भी रहता है पर यह अपने को meteor में metal में proper मिलने वाला है exhaust पर देखते हैं heat shield भी अपना chrome में ही रहने वाला है और काफी अच्छा chrome का हमेशा की तरह काम देखने को मिलेगा रियर लुक यह रहा अपना tail lamp on होने के बाद और हजार ओन होने के बाद tail tidy fiber में आ जाता है और LED में अपना number plate का bulb रहने वाला है यह रहा अपना rear look bike का काफी अपना प्रोमिसिंग लुक यहाँ पाफ लोगों को मिलेगा साड़ी guard with ladies foot rest मिल जाता है side stand and center stand दोनों मिल जाता है dual head में आपका gear lever है स्टैप से engine का टेक्चर अपोज़ट साइड से media meteor 353 अप लोगों को side panel पे पूरा stickering का काम देखने को मिलेगा यह रहा अपना engine का texture अपोज़ट साइड से engine specifications की बाद का लेते हैं अपना बाइक का टोटल वेट तो यह है अपना बाइक का टोटल वेट fuel tank capacity काफी अच्छी 15 लिटर यहां आप लोगों को बन जाती है seat की बाद आप लोगों ने करी ली जो rider का कर्व है वो काफी जाधा comfortable riding position आपकी बना देता है seat height भी जाधा नहीं होने वाली 765 mm की टोटल अपनी seat height है, ground clearance total बाइक करेने वाला है 170 mm का so यह हुई भाई अपना meet your 350 supernova top and variant के बारे में पूरा वीडियो complete कैसा लगा आप लोगों को वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना बहुत ही जल्दी ride review भी आप लोगों को विली आने वाला है जब तक के लिए subscribe करके bell icon को all ज़रूर से कर लेना वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देनो शेयर भी अपने दोस्तों के साथ आप लोग कर सकते हो करते अपने यह वाला वीडियो एंड और मिलता गले वीडियो के साथ इसी के next day जब तक के लिए ध्यान लगों खुद का भी घरवालों का भी और आपकी गाडियों अभी टेक केर बाई बाई